ये कोर्स हमने जब प्लान किया था तो हमने ये एज अ मिनिमम ये चीजें ली थी, राइट। इसमें मैंने medical astrology का पार्ट टच नहीं किया था, आप लोग चाहोगे देख लेंगे। अभी हम लोग closely thirty to forty percent पे इस कोर्स के, क्योंकि हमने बेसिक्स बहुत हद तक टच कर लिया है, उसके पीछे का बैकग्राउंड साइंस भी बहुत हद तक टच कर लिया है, ठीक है।
जी।
चार्टिंग टेक्निक के हमने बात कई बार की है, दशा के साथ दशा टच किया, गोचर को अभी तक हमने टच नहीं किया हुआ है। दोषों को हमने थोड़ा बहुत टच किया है, बट दोष का अपने आप में तीन से चार सेशन का क्लास होना चाहिए मुझे लगता है, along with its remedial part, वो हम टच करेंगे। नाड़ी की बात अभी तक हमने नहीं की है। हाँ, नाड़ी के कुछ कारकों को हमने प्रयोग में लाया अवश्य। रेमेडीज हम डिपेंड करता है time to time add on करते रहते हैं कंटिन्यूस बेसिस पे, इसको हमने साइड साथ में रखा हुआ है, ठीक है। रेमेडियल पार्ट भी अभी हमने मुश्किल से बीस से पच्चीस परसेंट टच किया है। यकीन मानिए नक्षत्र रेमेडी एक अपना विज्ञान है, देखा होगा आप लोगों ने, हर नक्षत्र की अपनी एक रेमेडी है, बहुत बढ़िया काम करती है,
जी।
यस।
ठीक है। फिर एप्लीकेशन, एप्लीकेशन में कल ही हमने एक एग्जांपल दिया था और आपने देखा था कि चीजें कितनी सटीक बैठती है। तो जैसे जैसे हम लोग कंसेप्ट सीखते जाएंगे ऐसे ऐसे हम लोग इन चीजों को टच करते रहेंगे, ठीक है। ये क्लियर है। और इसमें medical astrology आप चाहोगे तो वो एक से एक हफ्ते के आसपास का सेशन होगा, वो भी हम एड ऑन कर लेंगे,
सर वो लेना है। हाँ वो करना है सर।
तो बहुत इंपॉर्टेंट है सर।
बिल्कुल ले लेंगे, बिल्कुल ले लेंगे, क्योंकि मैं भी चाहूंगा लेना। कारण है उसके पीछे, भाई किसी को किडनी की प्रॉब्लम है, किडनी स्टोन है, किसी को लीवर की प्रॉब्लम है, किसी को हार्ट की प्रॉब्लम है, उसे पता होना चाहिए मेरी प्रॉब्लम क्यों बनी, कौन से ऐसे कारण है, मुझे क्या उपाय करने चाहिए। अगर किसी के चार्ट में कोई चीज प्रोनेस आती है बिना, पहली बात समझो, कोई भी इवेंट तभी होगा जब उसे दशा सिग्निफाई करेगी, ध्यान रखना। अगर दशा सिग्निफाई नहीं करेगी तो वो इवेंट एक्टिवेट नहीं होगा, पहली बात। एक्टिवेशन दो टाइप के होते हैं, एक होता है नेचुरल एक्टिवेशन जो कि दशा कर रही है या आपके बेसिक चार्टिंग कर रही है, जैसे कि चंद्र कहाँ बैठा है, लगन कहाँ बैठा है। दूसरा होता है सेल्फ एक्टिवेशन। सेल्फ एक्टिवेशन मैंने कल भी बताया था, जब भी आप किसी चीज को ट्रिगर करते हो दिनचर्या में तो कोई ना कोई हाउस, कोई ना कोई प्लेनेट एक्टिवेट होने की कोशिश करता है, लेकिन उनके एक्टिवेशन के समय हमें कुछ ध्यान देने की आवश्यकता होती है। वही आज का टॉपिक है और वो मैं अब आपको ये थोड़ा डिटेल में लूंगा। ये दो से तीन सेशन का एक क्लास होगा, ठीक है। कोशिश करेंगे आज कवर करने की, बाकी भगवान की इच्छा। अब अच्छा, त्रिभागी दशा मैंने कहा था कवर करेंगे, बट मुझे लगा कि त्रिभागी दशा केवल एक सेशन का है, उसे हम कल परसों नरसों में कभी भी कर सकते हैं, सो वो मैंने थोड़ा टाइमिंग आज स्किप कर दिया, ठीक है, चलेगा ना
जी।
ठीक है बिल्कुल।
ना ना going back to this, ये सबको पता है, ये सेल्फ है, ये फैमिली है, ये सिबलिंग है, ये आपका एक्युमुलेटेड वेल्थ है, मदर है, ठीक है, फिर ये चाइल्ड है, मामा का घर, spouse, in laws, father, boss, बड़े भाई बहन, फिर आपके, मतलब ये बेसिकली लॉस है, किसी भी चीज का लॉस।
चलेगा सर, चलेगा।
और हम ये मानते हैं कि छह आठ बारह नेगेटिव होते, त्रिक भाव में आता है, राइट। ये सबको क्लियर, इसको वापस डिस्कस करने की आवश्यकता नहीं। हम जब भी खेल खेलते हैं नौ ग्रहों की बात करते हैं। नौ ग्रहों में सात मुख्य ग्रह है, सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, शुक्र, जुपिटर, सैटर्न, और छाया ग्रह कौन से? राहु और केतु, जो नहीं होते हुए भी सब खेल यही खेलते हैं। लेकिन इन सब के तत्व भी है। हमने ये बात पहले भी एक बार डिस्कस की है कि जुपिटर आकाश तत्व है, चंद्र और वीनस और मून अर्थात जल तत्व है, सूर्य मंगल अग्नि तत्व है, शनि वायु तत्व है, और मर्क्यूरी जो है वो अर्थ एलिमेंट अर्थात पृथ्वी तत्व है।
मून।
राहु केतु के पास कोई तत्व नहीं, लेकिन वो जहां बैठ जाते वही तत्व उनका हो जाता। मतलब ये नहीं होते हुए भी जहां बैठेंगे उनको उस पर कब्जा कर देंगे, कब्जा वाली नीति, राइट।
जी।
खुद का कुछ नहीं है, लेकिन जहां पे बैठ गए वो हथिया लिया। अब जब हथिया लिया तो उनके हिसाब से चलना पड़ता, we don't have a choice. राशि में आपने देखा है वन फाइव नाइन अग्नि तत्व, दो छह दस पृथ्वी तत्व, तीन सात ग्यारह वायु तत्व, चार आठ बारह जल तत्व। आपकी कुंडली में जहां भी ये संख्या या नंबर लिखा होगा, ये उनके तत्व अपने आप सिग्निफाई करेंगे। पिक्चर क्लियर यहाँ तक?
जी।
हाँ।
अब हम आगे बढ़ेंगे, इससे आगे अक्सर ये क्वेश्चन आता है कि कौन सा लॉर्ड कहाँ बैठा और वो क्या करेगा, और हम सीधा थंब रूल पे जाते हैं, यार ये प्लेनेट यहाँ बैठा है, ये अच्छा है, ये बुरा है। लेकिन कोई भी प्लेनेट अच्छा बुरा नहीं हो सकता। वो क्या करता है पता? वो एक्टिवेशन का पार्ट है। जब भी वो हाउस ट्रिगर होगा, जब भी वो हाउस ट्रिगर होगा, वो इन इन चीजों से ज्यादा रिलेटेड रिजल्ट जनरेट करेगा, ठीक है। अब इसी चीज को हम लेते हैं, पहले आज हम फर्स्ट हाउस से स्टार्ट करते हैं सबसे पहले, ठीक है।
जी।
अब मैं जब फर्स्ट हाउस की बात करता हूँ, फर्स्ट हाउस किसका है?
सेल्फ।
मेष।
सेल्फ। किसका ये? सेल्फ।
चलो।
अगर मैं कहता हूँ फर्स्ट हाउस सेल्फ है, तो फर्स्ट हाउस लॉर्ड अगर फर्स्ट हाउस में बैठेगा तो क्या करेगा?
सेल्फ को स्ट्रेंथन करेगा sir.
Let's let's make this session interactive.
Self sir अपने आप को वो मजबूत करेगा, अपने आप को वो आ,
मजबूत करेगा या कमजोर करेगा ये मैटर अलग है। अभी रिजल्ट किससे रिलेटेड आएंगे?
हाँ।
सेल्फ से रिलेटेड आएंगे।
हाँ, सेल्फ से रिलेटेड है।
सेल्फ से रिलेटेड आएंगे।
अब वो रिजल्ट मजबूत करे, अच्छा होगा बुरा होगा, वो डिपेंड करता है कि जो सेल्फ है, वो जो सेल्फ है फर्स्ट लॉर्ड, चाहे कोई भी प्लेनेट हो, चाहे कोई भी प्लेनेट हो, वो क्या कहाँ पे ट्रिगर हुआ है, उसके ऊपर मैलेफिक इफेक्ट है या benefic effect.
हाँ, वो अलग बात। हम्म। हम्म। Benefit.
You got my point?
Yes.
अब कहानी ये बनती है कि वो फर्स्ट लॉर्ड कौन है, ये उस पर डिपेंड करेगा। तो कभी भी जब हम किसी प्लैनेट की बात करते हैं, कभी भी, या किसी हाउस की बात करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, सबसे पहले किस चीज को देखना है?
Planet lord.
Natural planet का नेचुरल सिग्निफिकेशन। समझो बात, प्लैनेट का नेचुरल सिग्निफिकेशन।
Hmm.
और यहीं पे नाड़ी का महत्व, नाड़ी ज्योतिष जो है ना, यहीं पे नाड़ी ज्योतिष बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, now planet की हमने यहाँ पे बात की है। नौ प्लैनेट में जो मुख्य ग्रह है राहु केतु को छोड़ दिया जाए, सात ग्रह जिनका एग्जिस्टेंस है वो कौन कौन से? Sun, moon, Mars,
Sun, moon, Mars,
Mars, Mercury,
Mercury, Venus, Jupiter
Mercury and Jupiter.
Jupiter, Saturn.
and Saturn. अब मुझे बताओ, सन का स्वभाव क्या है? सन का स्वभाव क्या है?
गर्म
Tej,
राजसी स्वभाव,
गरम।
अथॉरिटी।
अथॉरिटी है।
Egoistic.
सन एक अथॉरिटी है, लीडरशिप एक अथॉरिटी है।
लीडरशिप, अथॉरिटी।
सन एक एनर्जी है, एक सोल है, प्राइम है, जो अपने आप को हमेशा श्रेष्ठ समझता है, राइट?
राजा के समान।
राजा के समान एक पावर है। तो कभी भी अगर कहीं सन बैठता है तो उस हाउस के रिलेटेड या जहां बैठेगा वो प्लेनेट, वो क्या करेगा? अथॉरिटी निर्माण करेगा।
हम्म।
मून क्या है?
जल तत्व।
मून मन का कारक है।
हाँ,
मन।
Emotion, emotion.
मन।
Emotion है। Moon is emotion. Moon क्या है? भटकाव है। भटकाव मतलब, क्योंकि मैंने कहा जल है, जल क्या करता है? जहां जाता है वहीं का हो लेता है।
हम्म।
मून के पास एडाप्टिंग नेचर है, लेकिन अगर मैलेफिक होगा तो एडाप्टेशन में दिक्कत दे देगा, राइट?
जिस पात्र में डालो उसी पात्र के मुताबिक हो जाता है।
बिल्कुल, हमें ये समझना होगा मून जहां बैठा है यहाँ पे उसको कंट्रोल करने की आवश्यकता है, क्योंकि अनकंट्रोलेबल है ये। अगर इसको खुला छोड़ दिया जाए तो
हाँ। हम्म।
इसको खुला नहीं छोड़ सकते, इसको खुला नहीं छोड़ सकते।
हम्म।
ठीक है, अभी मैं माता का कारक है वो सब अभी मैं डिस्कस यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ। एग्रीड?
बिल्कुल।
उसके बाद मार्स क्या है?
सर
सेनापति Mangal,
Aggression, energy,
ji,
Safety.
Energy, energy, साहस, aggression.
सेनापति।
energy energy
Sir and
energy,
energy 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 energy. Mars क्या है? एक वो शक्ति है, एक वो शक्ति है, एक ऐसी शक्ति है जो प्रभावित कर सकती है किसी भी रिजल्ट को, राइट?
एनर्जी।
सेनापति, ऐसे सेनापति भी।
हाँ, क्योंकि सेनापति है, सेनापति है, रक्षा कारक है ये।
हाँ।
तो जहां पे मंगल बैठेगा वहां पे देखोगे गुस्सा, एग्रेशन नजर आएगा आपको, अगर उसकी एनर्जी को कंट्रोल नहीं किया गया तो। इसलिए मार्स प्लस मून का कॉम्बिनेशन या मार्स प्लस वीनस का कॉम्बिनेशन थोड़ा सा अलग हो जाता है।
हम्म।
कई बार देखोगे मार्स वीनस कॉम्बिनेशन क्या बोलते हो, आंख बंद करके जो जिन्होंने पराशर किया है साफ बोलोगे भाई इसके सेक्सुअल डिजायर्स बहुत ज्यादा है।
हाँ
एक्चुअल में ऐसा नहीं है, क्योंकि वो मार्स की ऊर्जा को अगर आप सही यूज नहीं कर रहे होंगे तो डिजायर्स बढ़ा देंगे, क्योंकि वीनस वो ऊर्जा किसको दे रहा है?
हमें
वीनस को दे रहा है। वीनस का अपना एक कारक तत्व है। You are getting a point? हमें कारक तत्वों को समझना है, इनके बेसिक मोड को समझना है कि ये करना क्या चाह रहे हैं।
हम्म
तो जब कभी किसी प्लैनेट को आप कहीं भी देखो, सबसे पहले उनके नेचुरल सिग्निफिकेशन को देखो, ये प्लैनेट का स्वभाव क्या है। लाइक बिच्छू का स्वभाव है डंक मारना, वो डंक ही मारेगा। साधु का स्वभाव है रक्षा करना, बचाव करना, ज्ञान देना, वो अपना स्वभाव कर रहा है। तो किसी प्लैनेट का जो स्वभाव है उसके अगेंस्ट में प्लैनेट नहीं जा सकता, वो किसी का भी लॉर्ड हो। ये समझ में आ गई बात? मर्क्यूरी क्या है?
हम्म।
वो वैसे काम करेगा ही करेगा।
हाँ वही चीज, मर्क्यूरी क्या है
मरकरी।
सर, वाणी, एजुकेशन, ग्रास्पिंग पावर,
वो सब समझ गया, ठीक है, वाणी हो गया, इंटेलिजेंस हो गया, और
Intelligence. Yes होता है।
education,
communication.
Intelligence हो गया, और मर्क्यूरी का सबसे इंपॉर्टेंट स्वभाव है, मर्क्यूरी is, क्योंकि बहुत युवा है, मर्क्यूरी सबसे युवा ग्रह है,
कम्युनिकेशन।
राजकुमार, राजकुमार।
राजकुमार, राजकुमार है, तो उसका स्वभाव क्या है? जल्दीबाजी, क्विक।
बचपना।
हम्म।
इसको सब कुछ क्विक चाहिए, सब कुछ इसको क्विक चाहिए। अगर इसको क्विक नहीं मिला तो क्या होगा? ये परेशान होगा, डिस्टर्ब होगा, डिस्ट्रैक्टेड होगा। आप जब बिजनेस बिजनेस का कारक मर्क्यूरी को दिया गया है, क्योंकि बिजनेस क्या है?
हम्म।
ग्रोथ। आप एक बैलेंस शीट लेते हो, एक चार्ट को डिफाइन करते हो, मुझे मेरा ये ग्रोथ है, ये चार्ट मुझे डिफाइन करना, मुझे ये चाहिए, मुझे इसे अचीव करना है, राइट?
हम्म। हम्म।
अब वहां पे अगर वो अचीव नहीं होता तो मर्क्यूरी डिस्टर्ब होता है।
कुछ भी पाने की ललक है।
यस, ललक में, ललक का काम वहां पे अगर मून को आपने कंट्रोल कर लिया, देखिए आप इन्हीं प्लैनेट्स को सही तरीके से यूज करना सीख जाओ कंट्रोलेबल फॉर्म में, यही आपके लिए जेम बन जाता है।
हम्म।
कोई भी चार्ट हो, कैसा भी चार्ट हो।
हम्म।
आपने आ, ये स्टीफन हॉकिंग्स अभी तो नहीं रहे, उनको हेल्थ इश्यूज थे, राइट, मेंटल
जी।
हम्म।
इश्यूज था, but he was successful.
Right. Right.
हम्म।
उन्होंने देखिए जो उनको बीमारी थी वो बीमारी किसकी वजह से हुई थी पता आपको? मर्क्यूरी और मून की वजह से हुई थी। मैंने उनका चार्ट नहीं देखा, लेकिन जो उनको प्रॉब्लम की क्या थी? Cerebral palsy. क्या कहता है वो? कि उनके बॉडी का हिस्सा नर्वस सिस्टम काम नहीं कर रहा है, right?
Hmm.
Moon plus Mercury, Mercury nerves का कारक है, हो सकता है उस पर राहु का प्रभाव होगा। You are getting your point?
हम्म।
बिल्कुल।
लेकिन उन्होंने उसी एनर्जी को दूसरे फॉर्म में चैनलाइज किया। राहु को कैसे यूज किया? टेक्नोलॉजिकल फॉर्म में। उसने टेक, उन्होंने टेक्नोलॉजी लाई कि वो उन्होंने अपने थॉट्स को अपने थॉट्स को रिटर्न फॉर्म में कन्वर्ट किया। Communication, Mercury is a communication, Mercury is intelligence, right?
बिल्कुल।
हम्म।
Research किया उन्होंने और उस रिसर्च को समाज समाज के सामने लाया, इमोशन पे कंट्रोल करके। तो सोचो कि एक डैमेज उनका जो हो चुका था, अब वो डैमेज ठीक हो सकता था नहीं हो सकता, that is a different story. Remedial part किया नहीं किया वो अलग कहानी, लेकिन उस व्यक्ति ने भी उस व्यक्ति ने भी अपने उन्हीं प्लैनेट्स को पॉजिटिवली यूज करके सक्सेस हासिल किया या नहीं किया। Live example.
जी।
किया।
मतलब इंसान चाहे तो sky is the limit, right?
हम्म।
हम चार्ट को दोष क्यों देते हैं? चार्ट हमें एक दिशा दे रहा है, एक गाइडेंस दे रहा है कि आपको चार्ट को पॉजिटिवली यूज कैसे करना है। दोष चार्ट का नहीं है, दोष आपके कर्म का है, कर्मों के प्रारब्ध है। हाँ, किसी को प्रॉब्लम्स थोड़े से कम है, किसी को प्रॉब्लम्स थोड़े से ज्यादा है, बस यही अंतर है। प्रॉब्लम हर एक के जीवन में कुछ ना कुछ चलते रहेंगे। अब बताओ वीनस किसका कारक है?
वीनस पत्नी का कारक है। शुक्र आ, सुख सुविधा।
सिर्फ पत्नी। देखिए हम अभी यहाँ पे ना रिलेशंस की बात नहीं कर रहे।
अच्छा, तो
Sir finance, finance,
सन।
सुख सुविधा और
Luxury sir, luxury.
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 luxury, finance.
देखिए वीनस को हम दो तरीके से ले सकते हैं। वीनस एक जगह भोग है, भोग का मतलब समझो, मतलब आपके डिजायर्स का आउटकम है, गेन, जो मतलब आप जो इस समाज में जो राहु देना चाह रहा है, ठीक है, उसका एक्चुअल जो यूटिलाइजेशन है वो आपको जो क्या मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा है। भले आपको पत्नी मिल रही है, आपको गाड़ी मिल रहा है, आपको बंगला मिल रहा है। और दूसरी तरफ वीनस एक बीज है। बीज का मतलब क्या है? ये जो फाइव एलिमेंट है ना, इस फाइव एलिमेंट का बीज रूप आधार है। बिना वीनस के उत्पत्ति नहीं हो सकती। आत्मा अमर है, ये बीज नश्वर है, लेकिन ये ट्रांसफॉर्म होता रहता है। आप लोग समझ रहे होंगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ।
Venus is initiation of anything, अगर आप उसको प्रॉपरली यूज किया जाए तो। ठीक है। अब जुपिटर क्या है?
हम्म। ज्ञान।
विजडम।
ज्ञान है।
जिस-
जुपिटर is a support, भले वो सिक्स्थ लॉर्ड हो, सेवेंथ लॉर्ड हो, एट्थ लॉर्ड हो, ट्वेल्थ लॉर्ड हो, वो अलग मामला है, बट उसका नेचुरल स्वभाव क्या है? ज्ञान। उसका नेचुरल स्वभाव क्या है? सद्बुद्धि। उसका नेचुरल स्वभाव क्या है? सपोर्ट। इसलिए कहते हैं कि जब भी जुपिटर की दृष्टि पड़ जाए आपके दोषों में कमी आ जाती है, कहा जाता है ना।
हम्म।
जुपिटर के बारे में कारको भाव नाशम, किसने सुना इसके बारे में?
सर जहाँ बैठते हैं वो भाव का नाश कर देते हैं,
नहीं सुना।
इसका मतलब समझो क्यों करता है, हेवी नहीं है।
क्योंकि वो बहुत हैवी हैवी होते बहुत।
इसका सम, मतलब समझो, सबसे बड़ा प्लैनेट जुपिटर है, ये बिल्कुल मानता हूं मैं, लेकिन जुपिटर का ग्रेविटेशनल पुल सबसे ज्यादा है। इस धरती की या इस ब्रह्मांड में जो चीजें आगे बढ़ रही, बहुत सारे एस्टेरॉइड्स आगे आते रहते हैं। आपको पता है जुपिटर पे कई सारे विस्फोट होते रहते हैं, या यूं कहे जुपिटर पे कई सारे एस्टेरॉइड्स टकराते रहते हैं अक्सर, क्योंकि वो क्या करता है पता है, जो भी चीजें उस आ रही है वो खुद की तरफ खींच लेता है कि मुझे बाकियों को बचाना है। तो जुपिटर जब कारको भाव नाशम करता है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली वो बाकी के ग्रहों को, बाकी के हाउसेस को प्रोटेक्ट करने के लिए कर रहा है। बात समझो,
हम्म। हम्म।
जुपिटर जहां बैठता है उस भाव के इफेक्ट को कम कर देता है या उसके सिग्निफिकेंस को कम कर देता है। ये क्यों करता है? क्योंकि वह नेगेटिविटी को अपनी तरफ खींच रहा है, क्योंकि वो ज्ञान का कारक है, गुरु है। बोलता मैं मेरे राजा तक, मैं मेरी प्रजा तक, मैं मेरे राजकुमार तक, मेरे जो इस फैमिली के, इस परिवार के जितने सदस्य हैं उन तक चीजों को जाने नहीं दूंगा, मैं पहले खुद हैंडल करूंगा। मैं ज्ञान का कारक हूं, मैं कुलगुरु हूं। इसलिए कहा गया है कारको भाव नाशम, अर्थात जुपिटर जहां बैठेगा उस भाव की हानि करेगा। लेकिन हानि क्यों करता है, उसके पीछे पीछे का बेसिक साइंस अगर समझो तो वो ये समझे, क्योंकि उसका ग्रेविटेशनल पुल सबसे ज्यादा है। सबसे पहले कोई भी चीज आती है वो खुद की तरफ खींच लेता है। पहले बोलता हूँ तुम मुझसे टकराओ, उसके बाद मैं आगे जाने दूंगा। ठीक है। अब सैटर्न क्या है?
कर्म कारक।
कर्म है, कर्म है।
कर्म।
सैटर्न is कर्म।
कर्म कारक।
ये आपका वो एनर्जी है कि आपका डेप्थ, कार्मिक डेप्थ कहां से जुड़ा हुआ है, ये सीधा आपको उस चीज को एक्सप्लेन करता है। अब हमने इनकी जब बात कर ली, इसके बाद दो प्लैनेट और आते हैं जिन्हें हम कहते हैं छाया ग्रह कहते हैं ना,
जी।
हम्म।
Yes sir.
वो कौन है?
Rahu and Ketu.
Rahu and Ketu.
Rahu and Ketu. बहुत बढ़िया प्लैनेट है ये भी, क्योंकि ईश्वर ने अगर इनकी उत्पत्ति नहीं की होती ना तो इंसान अपने आप को भगवान समझ लेता।
समझे कि नहीं?
जी।
शनि और मंगल को सही यूज करते हैं ये। अच्छा, राहु क्या है?
भ्रम।
भ्रम, प्रारब्ध भी बोल सकते हो, ठीक है, प्रारब्ध का एक कारक बनता है वो, प्रारब्ध का कारक बन सकता है वो, ठीक है।
प्रारब्ध है सर।
लेकिन राहु है भ्रम, राहु है फैलाव। ये बहुत ही बेसिक, बहुत ही बेसिक बता रहा हूं मैं आप, लेकिन हर प्लेनेट के अगर आप स्टडी करोगे तो आप समझ लो कि एक बुक लिख सकते हो, इतने सिग्निफिकेंस है, राइट। फैलाव,
हम्म।
सर सर फंगस भी बोल सकते हैं ना राहु को?
फंगस बोल सकते हो, क्योंकि देखिए वो क्या एक इन्फेक्शन का कारक है। जब मैं बोलता हूँ कैंसर बिना राहु के संभव नहीं है, एक बार किसी एस्ट्रोलॉजर से भी बहस हो गई थी, उनका ये मानना है कि राहु को एक पॉजिटिव, मतलब पॉजिटिव है लेकिन पॉजिटिव कहाँ है, भौतिकता में पॉजिटिविटी देता है, लेकिन राहु की पॉजिटिविटी कैसी है पता है? वो साइक्लिक फॉर्म में है। राहु अपने पॉजिटिविटी को टिकने नहीं देता है। मैंने ये कहा है, मैं इसको प्रूफ भी कर दूंगा, थोड़ा सा हम आगे बढ़ेंगे कि किसी भी का भी धन तीसरी चौथी पीढ़ी के आगे नहीं जा पाता है, क्योंकि राहु जो देता है वो लेता भी है,
हम्म। सर ये एक जगह पे देता है और सेकंड जगह पे मारता है वो।
वो लेगा, वो लेगा, क्योंकि राहु का क्या है, राहु केवल भौतिकता की बात करता है।
यस।
अच्छा मुझे एक चीज बताओ, मैंने चीज आप लोगों को एक्सप्लेन किया था, राहु के पास केवल क्या मुंडी है, नीचे का हिस्सा नहीं है। अब वो जो कुछ खाता है उसका पेट भर ही नहीं रहा है, क्योंकि नीचे है ही नहीं है, नीचे पूरा ब्लैक होल है।
हम्म।
वो जो कुछ मतलब उसकी जो चॉइस ख्वाहिश इतनी बड़ी है कि वो सिर्फ लेते जाएगा, लेते जाएगा, लेते जाएगा। वो समुंदर है, विशाल समुंदर है, वो लेते जाएगा, ना उसके छोर का पता है ना गहराई का पता है। समुंदर में व्यक्ति खो जाए, आपके पास नाव है, कहाँ जाना है पता नहीं आपको, आपके पास कोई कंपास नहीं, कोई मैप नहीं है। ऐसा है राहु। राहु में फंसा व्यक्ति ऐसे ही होता है,
दशाहीन हो जाता है।
दिशाहीन हो जाता है, भले वो सक्सेसफुल हो अनसक्सेसफुल हो।
बिल्कुल।
जब तक वो केतु को यूज नहीं करेगा उसको दिशा नहीं मिलेगी, उसके लाइफ का एम नहीं मिलेगा। कई बार देखोगे बड़े बड़े बिजनेसमैन बोलते हैं यार मेरे लाइफ का एम मुझे समझ नहीं आ रहा, क्योंकि उसका एंड नहीं है। वैसे केतु का भी एंड नहीं है, लेकिन केतु का एंड अपोजिट एंड पे नहीं है। राहु केतु में यही अंतर है। अगर जुपिटर ज्ञान है तो केतु क्या है?
विपरीत।
आध्यात्म।
अध्यात्म।
वो खोज है, अनंत खोज है जो कभी खत्म नहीं होती है। और यही कारण है केतु क्या पता है, राहु का डिटैचमेंट है।
राहु आपको भौतिकता की तरफ लेके जाएगा, केतु आपको भौतिकता से विपरीत वो आत्मा की गहराई में लेके जाएगा। समझे कि नहीं?
हम्म।
अब आपको ये समझ में आ गया कि हर प्लेनेट का एक नेचुरल सिग्निफिकेंस है, हर प्लेनेट का एक नेचुरल सिग्निफिकेंस है, हर प्लेनेट का एक नेचुरल सिग्निफिकेंस है। अब जब आपको पता चलेगा कि आपके चार्ट में कोई प्लेनेट किसी हाउस में बैठा है, किसी राशि में बैठा है, सबसे पहले आपको क्या समझना है कि ये प्लेनेट का खुद का स्वभाव क्या है। उसके बाद जाना है लॉर्डशिप पे क्या है क्या नहीं है, क्योंकि अपना नेचुरल स्वभाव ये कभी नहीं छोड़ने वाले। किसी के सप्तम भाव में सूर्य बैठा है, देखना पत्नी ऐसी आएगी ऐसी आएगी जो अथॉरिटीज पे हक चला, अपना पूरा डंडे के बल पे चलाएगी, बस तुम्हें मेरा कहना मानना पड़ेगा। वो अलग बात है कि क्या कहानी होगी। अब आपको अगर चार्ट वैसा मिला है तो अडॉप्ट करो।
अभिनी जी।
जी
हेलो।
हाँ जी बोलिए।
पहुंचने वाले हम।
सर आपदा को विप, विपदा में बदलो, मोदी जी ने ये कहा है,
<laughs> आपदा को मैं यही कह रहा हूं कि हमें हमें जो चार्ट मिला है भाई साहब, मैंने मोदी जी का चार्ट देखा।
बस वही करना पड़ेगा। विपदा। हम्म।
हाँ जी।
मधुसूदन जी थोड़ा आप म्यूट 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 मधुसूदन जी आप थोड़ा म्यूट कर लीजिए प्लीज।
आप उतर जाइए, आप उतर जाइए। आ गए।
हाँ हाँ, कर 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 रहा हूँ।
हाँ सॉरी।
नहीं,
देखिए आप जब मोदी जी की बात करते हो, हमने मोदी जी का चार्ट देखा था एक बार, बेसिक स्टडी किया था, और मैंने ये पाया था कि मोदी जी के चार्ट में मतलब अगर वो व्यक्ति उस चार्ट को अपने हाउस यूटिलाइजेशन को प्रॉपर यूज नहीं करता तो कहीं का नहीं था।
हम्म।
लेकिन उस व्यक्ति ने अपने हाउसेस को, अपने प्लेनेट को बहुत ही पॉजिटिवली यूज किया है, और वो जो कुछ भी है वो एट्थ और ट्वेल्थ हाउस के कारण है।
यस।
छह आठ बारह ने उसको जो दिया है।
यस सर, उन्होंने उन्होंने मेडिटेशन भी बहुत किया है, उन्होंने मेडिटेशन भी बहुत किया है।
सर जी उनके बीच के तीन साल की हिस्ट्री किसी को पता ही नहीं वो कहाँ थे क्या कर रहे थे। उनके पास वो भी शक्तियां हैं जो मतलब परालौकिक शक्तियां, अब उसका प्रमाण कोई नहीं दे पाएगा, बट उससे उनका संबंध है।
हम्म। यस।
आज भी वो व्यक्ति early morning three thirty four o'clock five o'clock उठता है, तीन घंटे में उनकी नींद पूरी हो जाती है। ये शक्ति कौन देता है? ये आत्मिक शक्ति है, सूर्य की शक्ति है, ये शक्ति केतु की शक्ति है। वो केतु और सूर्य को यूज करके गवर्न कर रहा है।
Yes sir.
कोई माने या ना माने, that is a different story. अलग अलग पक्ष हो सकते हैं, अलग अलग ये, लेकिन वो बल, वो जो बल है, वो वो क्षमता, वो आपको आध्यात्म ही दे सकता है। ठीक है। और उन, उन्होंने क्या किया, अपने छह आठ बारह को ऐसे यूज किया है कि उसके सामने किसी की टक्कर नहीं है। और जो छह आठ बारह को यूज करना सीख लेता है वो संसार में अमर हो जाता है, समझ लो अजेय हो जाता है, अजेय।
तो हमने बात किया हाउसेस के सिग्निफिकेंस को। अब आप खुद सोचो, अगर आप किसी प्लैनेट को पहले देखोगे, उसके बाद अब आपको देखना क्या है, कौन सा लॉर्ड कहाँ बैठा है। अब रेमेडी इजी हो जाएगी या नहीं हो जाएगी?
Yes sir.
बिल्कुल बिल्कुल।
पहले समझो प्लैनेट कौन है, पहले समझो प्लैनेट कौन है, पहले समझो प्लैनेट कौन है, फिर देखो वो प्लैनेट क्या चाहता है, वो कौन बताएगा, किसका लॉर्ड कहाँ बैठा है, जो हम कवर करने वाले हैं। एग्रीड?
जी।
हम्म।
Agree sir.
समझ में आ रहा है कंसेप्ट? कोई डाउट किसी को?
Yes sir. No no sir.
We will go
समझ में आ रहा sir.
Clear है, clear है।
we will go step by step, कोई जल्दीबाजी नहीं,
हम्म।
ठीक है। अभी तक मैं स्टेप से ही हम लोग चल रहे हैं इसलिए।